हे गाइस, देखो एक स्टॉक है जिसमें आज के डेट में काफ़ी बड़ा गिरावट हुआ है। हालांकि Market तो बहुत तेज़ भागा है, लेकिन मैं आपको बोलूँगा कि Market में जिस तरीके से भी आपको तेज़ी देखने को मिल रही है, हमें थोड़ा सा उसके ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं देना, क्योंकि Market हो सकता है कि अप एंड डाउन ज़्यादा करे, वॉलेटिलिटी ज़्यादातर रहेगी। तो एक स्टॉक है जिसमें बहुत बड़ी गिरावट हुई है और कल के डेट में भी ऐसे स्टॉक्स में काफ़ी अच्छा आपको गिरावट देखने को मिल सकता है। आज के डेट में देख सकते हैं जो कि लगभग टेन परसेंट है, पिछले पाँच दिनों में देखो तो लगभग बीस परसेंट है, काफ़ी बड़ा गिरावट होता है। एक महीने में देखेंगे तो ट्वेंटी थ्री या ट्वेंटी फोर परसेंट है। पिछले छः महीने में देखें तो ऊपर से अगर हम देखते हैं तो लगभग स्टॉक फोर्टी वन परसेंट टूट चुका है। ऊपर वाले लेवल से देखते हैं कितना, तो फोर्टी वन परसेंट आधे दामों पे मिल रहा है। ये कंपनी का नाम तो देखो, मणप्पुरम फाइनेंस। तो क्यों हुई आज के डेट में इतनी बड़ी गिरावट और क्या आने वाले कल के डेट में भी आपको गिरावट देखने को मिल सकता है? पहले तो देखो मैं आपको बता देता हूँ इसका बिजनेस। तो ये ज्वेलरीज, गोल्ड वगैरह में ये डील करते हैं, ठीक है, उनके अगेंस्ट में ये लोन देते हैं, तो इसके ऊपर इनको काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट मिल रहा है। इनको दो तरीके से बेनिफिट होता है। अगर देख लेते हैं किसी तरीके से गोल्ड का प्राइस इंक्रीज़ होता है, तो जब गोल्ड का प्राइस इंक्रीज़ होगा तो इनके पास तो बहुत सारा स्टॉक होगा, तो इनका जो इन्वेंट्री है उनका प्राइस बढ़ जाता है। अब सपोज़ मान लेते हैं कि अब देखो बैंक में क्या होता है कि किसी ने अगर लोन वापस नहीं दिया तो बैड लोन हो जाता है, एनपीए बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो ये सारी प्रॉब्लम देखने को मिल जाता है। लेकिन यहाँ पर अगर किसी ने लोन नहीं, अ, पैसा ले लिया, अगर वापस नहीं दिया, समझ लो विथ इंटरेस्ट नहीं दिया, तो यहाँ पर कंपनी को और उल्टा बड़ा मुनाफा होता है। देखो मैं आपको बताऊँगा यहाँ पर होता कैसा है। मैंने एक बैंक के चेयरमैन, अ, बैंक के, अ, एक मैनेजर के साथ भी बातचीत की थी, गोल्ड वाले ये सिस्टम चलता कैसे है, तो उन्होंने बताया था कि देखो अगर आपने हंड्रेड रुपीज़ का गोल्ड दिया, से एग्जाम्पल मैं आपको बहुत छोटा एग्जाम्पल दे रहा हूँ जो लगभग दुनियादारी से बाहर है, अगर हंड्रेड रुपीज़ का गोल्ड है और सामने वाला लेकर आता है तो उसको हम कितने रुपीज़ का यहाँ पर लोन दे सकते हैं, तो उसको वहाँ पर केवल सिक्सटी रुपीज़ तक का ही लोन दिया जाता है, ज़्यादा से ज़्यादा कितना, सिक्सटी रुपीज़ का। आपका गोल्ड का वैल्यू है हंड्रेड। अब इसमें बोलेगा कि भाई देखो इसमें क्या होता है ना कि जब गोल्ड को लाते हैं ना तो इसमें कुछ, आ, कुछ, आ, एक क्या होता है ना, इसको जब गोल्ड को आप जितने भी ग्राम वगैरह के हिसाब से आप लाते हो ना तो उसको थोड़ा सा इसको ना कम कर, ये किया जाता है, क्योंकि जब इसको वापस से एक वाटर होता है कुछ में डाला जाता है तो वहाँ पर क्या होता है कुछ गोल्ड के कुछ ऐसे भी ये होते हैं पॉइंट होते हैं जो थोड़ा बिखर जाते हैं या उनसे अलग हो जाते हैं, तो उसके बाद क्या होता है निकालने के बाद इनका वेट कम सा हो जाता है, समझ रहे हो। तो वहाँ पर इनका क्या होता है कि, अ, वहाँ पर क्या होता है कि इनका वैल्यू थोड़ा कम हो जाता है। उसके बाद ये भी बोलते हैं कि भाई देखो गोल्ड का प्राइस बढ़ता तो है लेकिन घटता भी तो है, तो हम इसके कारण में हम लॉस नहीं ले सकते भाई, हम एज अ बैंक मैं लॉस नहीं ले सकता। इस हिसाब से आपका सौ है तो मैं आपको साठ दे रहा हूँ यहाँ पर, समझ रहे हो। दस जो आपका वैल्यू हो सकता है कि अप डाउन आपका कम हो जाए, और यहाँ पर जो लगभग जो है थर्टी के आसपास मैं खुद ही रखूँगा, ताकि कल के डेट में अगर गोल्ड का वैल्यू थर्टी परसेंट गिर गया या कुछ हो गया करके तो भाई वो मैं सेफ जोन में रहूँगा।
तो इस हिसाब से आपको केवल 60 ही मिलता है। तो समझ लो इस हिसाब से वो अगेंस्ट में देते हैं। अगर गोल्ड का वैल्यू बढ़ जाता है, सौ से अगर बढ़ जाता, अगर सामने वाले ने नहीं दिया लोन, अगर वापस नहीं दिया, अगर पैसा नहीं करता वापस, तो इनको यही जो इन्वेंट्री होता है ये बढ़ता जाता है और इंटरेस्ट भी इन्हीं में से वो निकाल लेते हैं फिर। तो ऐसा चलता है इनका बिजनेस। लेकिन आप गोल्ड वाले बिजनेस में देखोगे तो मैं आपको बोलूँगा कि आरबीआई ने एक ये दिया था, नोटिस दिया था, बोला था कि भाई जितने भी बैंक हैं वो भी गोल्ड लोन दे सकते हैं। अब फंस गए यहाँ पर दो कंपनी, मन्नापुरम और मुथूट फाइनेंस। जब सभी लोग गोल्ड, गोल्ड लोन दे सकते हैं तो भाई मुथूट फाइनेंस और मन्नापुरम फाइनेंस का जो बिजनेस है काफ़ी तेज़ी से गिरेगा, समझ लो। और यहाँ पर दो बिजनेस है, मन्नापुरम, तो मन्नापुरम में भी थोड़ी बहुत गिरावट है और लगभग पिछले छः महीने या एक साल में कुछ अच्छा खासा रिटर्न नहीं दिया, समझ लो ये सिचुएशन है। लेकिन देखोगे तो लगभग मन्नापुरम को काफ़ी ज़्यादा जो है मार्केट शेयर लूज़ करने पड़े, मतलब काफ़ी ज़्यादा उनको नुकसान हुआ, समझ लो काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ। हालांकि मुथूट फाइनेंस तो मैं आपको बोलूँगा कि मुथूट फाइनेंस ने तो मतलब, स्टेबल है, वो बहुत बड़ी कंपनी है मन्नापुरम के आगे, इस वजह से वो केवल थोड़ा स्टेबल है। लेकिन मन्नापुरम को बहुत ज़्यादा नुकसान सहना पड़ा और उसका रिजल्ट अब दिखना स्टार्ट हुआ है। यहाँ पर आपको, आपको बिजनेस समझ में आ गया, अब रीज़न बताता हूँ। तो इनके रिजल्ट पे बड़ा इम्पैक्ट पड़ा है और जब से ये खबर आई है, अब देखो ऐसा नहीं होता है कि लगभग आज आरबीआई ने या गवर्नमेंट ने कुछ बोल दिया तो कल ही की डेट में आपका प्रॉफिट एकदम से नीचे आ जाता, ऐसा कुछ भी नहीं होता कल के डेट में। क्योंकि देखो जो क्वार्टर होता है ना, क्वार्टर ऑन क्वार्टर पता चलता है, जो अभी आ रही है वो अगले क्वार्टर में देखने को मिलेगा, समझ रहे हो। तो नेक्स्ट नेक्स्ट क्वार्टर में, अच्छा एक बात बताओ, जब कोविड आया था तो क्या सेम में आपको, जब क्वार्टर रिजल्ट आ रहे थे तो कब इम्पैक्ट देखने को मिला? नेक्स्ट क्वार्टर में कोविड का, समझ रहे हो। तो जो पिछले क्वार्टर वाले थे वो तो मार्च में काफ़ी अच्छे आए थे, आए थे कि नहीं आए थे? तो ये चीज़ होती है। तो यहाँ पर मैं आपको नेट प्रॉफिट की बात करता हूँ। देखो रेवेन्यू ईयर ऑन ईयर तो बढ़ता जा रहा है कंपनी का, समझ रहे हो, ईयर ऑन ईयर के हिसाब से प्रॉफिट भी ठीक है, लेकिन अब जो पिछले साल से इस साल में कुछ थोड़ा सा आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा, तो ये है क्वार्टर ऑन क्वार्टर। पहले कंपनी का जो हायर यहाँ पर नेट प्रॉफिट था 483 था, जो लगभग 400 करोड़ से 483, देख रहे हो किस तरीके से 100 करोड़ का आसपास का यहाँ पर जंप देखने को मिला, 80 करोड़ के आसपास। सोच लो वही कंपनी नेक्स्ट क्वार्टर में कंपनी को लगभग जो प्रॉफिट हुआ 468 करोड़ का, फिर देखो 436, और अभी तो लगभग इसने 400 का लेवल ही इसने छोड़ दिया है, अब आ चुका है ये 369 के आसपास। अगर इसी तरीके से चलता रहा तो 69 करोड़ भी इसके हाथ से गया तो लगभग 200 कुछ में आ जाएगा ये, समझ रहे हो। तो कंपनी का प्रॉफिट लगभग यहाँ पर जो 500 करोड़ होने वाला था, यहाँ पर लगभग देखो गिरता जा रहा है, बहुत तेज़ी से गिरता जा रहा है। और क्वार्टर एंड क्वार्टर के हिसाब से अभी तो लगभग कंपनी का कम से कम तो 600 करोड़ या 700 करोड़ के आसपास प्रॉफिट होना चाहिए था, जिस तरीके से ग्रोथ देखने को मिल रही है, लेकिन उल्टा यहाँ पर आपको लगभग नीचे जाते हुए नजर आ रहा है। और ये मैं आपको नेट प्रॉफिट दिखा रहा हूँ। कंपनी के पास मैं आपको बोलूँगा कि लगभग 7000 के आसपास सेवन थाउजेंड करोड़ के आसपास रिजर्व है, लेकिन ट्वेंटी फाइव थाउजेंड करोड़ के आसपास लगभग बोरिंग है। तो ये भी एक बड़ा प्रॉब्लम है। प्रमोटर्स के पास लगभग थर्टी फाइव परसेंट के आसपास हिस्सेदारी है। ज़्यादातर मैं आपको बोलूँगा फॉरेन डोमेस्टिक वाले हैं जहाँ पर यहाँ पर माल उठा रहे हैं। तो मैं आपको बोलूँगा कि अगर Market गिर रहा है, स्टॉक गिर रहा है तो रीज़न समझ में आती है, लेकिन कंपनी में प्रॉफिट नहीं हो रहा है इसके कारण Market गिर रहा है तो मैं आपको बोलूँगा ये बात अलग ही है। Market गिर रहा, स्टॉक गिर रहा, लेकिन कल के डेट में Market ऊपर जाएगा तो स्टॉक भी रिकवर हो जाएगा। लेकिन अगर रिजल्ट ही अच्छे नहीं है कंपनी अगर देखोगे तो ये फंडामेंटली है, जो फंडामेंटली ठीक नहीं है कंपनी का, तो Market चाहे ऊपर जाए या नीचे जाए, ऐसी कंपनी में आपको केवल गिरावट ही देखने को मिलेगा। फिर और देखोगे पिछले एक साल में मुथूट फाइनेंस ने केवल दो ढाई परसेंट का रिटर्न दिया। यही चीज़ आपको गोल्ड में भी देखने को मिलेगा। तो इससे ज़्यादा एफडी में रिटर्न दे रहे हैं। अगर ये एक साल की बात मैं छोड़ देता हूँ, पिछले पाँच साल का डेटा ले लेता हूँ एक साल को छोड़ के, तो तब कंपनी ने कम से कम ढाई सौ परसेंट तक का रिटर्न दिया था। सोचो, तो पहले कंपनी बहुत अच्छी तरीके से ग्रो हो रही थी, लेकिन जब से ये खबर आया है तब से लगभग Market में कुछ ज़्यादा ही आपको वॉलेटिलिटी, थोड़ी बहुत गिरावट आपको देखने को मिल रही है। तो ये तो लगभग नंबर वन जो लगभग टॉप पे है, जब इतने बड़ी कंपनी में आ, मतलब सस्टेन करना मुश्किल है तो वो लगभग फोर्टी परसेंट गिरा हुआ है। तो मैं आपको इतना ही बोलूँगा कि जल्दबाजी में मन्नापुरम फाइनेंस में कोई हिस्सा, मतलब मैं आपको बोलूँगा बड़ा इन्वेस्टमेंट करने के लिए नहीं, वेट कीजिए, मौसम को थोड़ा सुधरने दीजिए। बिजनेस अगर स्केल अप होता है तो वहाँ खरीदिए, नहीं तो मैं आपको बोलूँगा बहुत ज़्यादा ऐसे स्टॉक है जहाँ पर आप स्विच कर सकते हो, अल्टरनेटिव स्टॉक हैं, सब्स्टिट्यूट ले सकते हो, वो ज़्यादा बेटर रहेंगे। ना कि मैं आपको बोलूँगा कि देखो अगर आपको पता चलता है कि भाई आप गड्ढे में हो तो मैं आपको बोलूँगा गड्ढे को खोदना बंद करो, नहीं तो और नीचे जाओगे और नीचे जाओगे, और भाई शेयर का नीचे, शेयर का प्राइस जितना नीचे जाएगा उतना ज़्यादा नुकसान होगा। और एक प्रॉब्लम है इनके लिए, अगर आप देखोगे तो लगभग पिछले एक सालों से, पिछले एक सालों से केवल फाइव परसेंट का ही जंप देखने को मिला है गोल्ड में, केवल फाइव परसेंट के आसपास। इससे पता चलता है कि गोल्ड में भी लगभग कुछ ज़्यादा फ्लक्चुएशन नहीं हुए हैं। तो उनके पास जो स्टॉक बचा हुआ है, जो इन्वेंट्री है, उनमें कोई फ्लक्चुएशन नहीं, कोई फ्लक्चुएशन नहीं है पिछले एक साल से। अगर ये फाइव परसेंट, फाइव परसेंट का मतलब समझ में आ रहा है, एफ डी भी तो करा सकते हैं ना वो, है कि नहीं है? तो फिर, तो फिर इससे बेटर, तो इस वजह से जितने भी इन्वेंट्री थे उनके पास उनको बेनिफिट नहीं हुआ है, क्योंकि अदर इनकम में वो शो कर सकते हैं इन्वेंट्री पे। तो गोल्ड खुद ही यहाँ पर परेशान है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मैक्सिमम है, ये अपने हाई लेवल से गिरा हुआ है और अभी तक उस लेवल को टच नहीं किया है इसने। तो जब गोल्ड का प्राइस ही इंक्रीज़ नहीं होगा तो गोल्ड लोन मैं आपको बोलूँगा उसमें भी थोड़ी ना थोड़ी प्रॉब्लम देखने को मिलती है। अब जब सभी बैंक सेम काम कर रहे हैं, भारत में पूरे पचास बैंक हैं और सभी बैंक काम कर रहे हैं, तो मैं आपको बोलूँगा ऐसे बिजनेस को तो नुकसान होगा ही होगा। और I F L हो गए, ये सभी लोग भी आजकल के डेट में गोल्ड लोन देना स्टार्ट कर दिए, सब लोग दे रहे हैं, सिक्योरिटी है ना इसमें ज़्यादा से ज़्यादा। इस वजह से मैं आपको बोलूँगा कि मुथूट फाइनेंस जैसे स्टॉक्स तो हैं बहुत अच्छे, लेकिन अब आपको देखना पड़ेगा कि लगभग भाई ऐसे बिजनेस में सभी लोग ढुक रहे हैं, तो क्या काफ़ी अच्छा रिटर्न दे सकता है। देखो कैश कैश में लोन देना अलग चीज़ होती है, रिस्क होता है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा रिस्क होता है, लेकिन रिवॉर्ड भी होता है। वहाँ पर कुछ लोग ही सस्टेन कर पाते हैं और कुछ लोग ही लीडर हो पाते हैं, समझ रहे हो? तो वो अलग चीज़ होती है और ये अलग चीज़ होती है टोटली। तो और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आप N S C, B S C, mutual fund कुछ भी खरीद सकते हो। और यहाँ पर अगर आप देखो तो जो चार्जेस वगैरह हैं बहुत छोटे रहेंगे। डीमेट अकाउंट तो बिल्कुल फ्री है, डिलीवरी चार्जेस फ्री है, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।